दोस्तों, आज मैं आपको बताऊँगा कि शेयर मार्केट में लोग पैसा लगाने से डरते क्यों हैं। दोस्तों, एक बात तो कंफर्म है कि जो लोगों को जानकारी नहीं होती है किसी भी काम के बारे में, कोई भी काम, एनी वर्क, जिस व्यक्ति को जानकारी नहीं होगी वो आदमी उस काम को करने से पहले डरेगा ज़रूर, करेगा नहीं, और चार लोगों से और कहेगा कि यार ये काम बहुत ख़राब है, ये मत करना, ठीक है। आप पूछोगे तूने कभी किया है कि नहीं, मैंने किया नहीं लेकिन मुझे पता है। अच्छा, उसने कभी किया नहीं लेकिन उसको पता है। ऐसा कभी हो सकता है कि किसी काम को किए बिना आपको उसके बारे में अनुभव हो? नहीं हो सकता, ठीक है। दूसरी बात, शेयर मार्केट में पैसा लगाने से वही डरते हैं जो गैम्बलिंग करते हैं, जो जुए की तरह शेयर मार्केट को देखते हैं, गैम्बलिंग की तरह खेलते हैं उसके साथ। दुनिया के सबसे बड़े इन्वेस्टर वॉरेन बफेट बोलते हैं कि शेयर मार्केट में आप किसी भी कंपनी में पैसा लगाओ तो आप ये मत सोचो कि मैं कोई किसी कंपनी का स्टॉक खरीद रहा हूँ या शेयर खरीद रहा हूँ। आप ये सोच के देखो खरीदोगे तो कुछ नहीं हो सकता। आप ये देखो कि उस कंपनी का बिजनेस कैसा है, आप उस कंपनी के बिजनेस में पैसा लगाओ। पॉइंट करना नोट को, आप उस कंपनी के बिजनेस में पैसा लगाओ। जिस दिन आप कंपनी के बिजनेस को देखकर बिजनेस में पैसा लगाओगे, आप शेयर मार्केट से कभी डरोगे नहीं। आप देखोगे कि यार इसका शेयर प्राइस ऊपर बढ़ रहा है, ऊपर बढ़ रहा है, आपने खरीद लिया और पता चला कि जिस दिन खरीदा उसी दिन से नीचे आ गया। क्यों? क्योंकि आपने बिजनेस में नहीं, उसके शेयर में पैसा लगाया था और शेयर हमेशा ऊपर नीचे चलता रहता है। तो दोस्तों, मैं आपको बताना जो चाह रहा हूँ उसको गौर से सुनो। मैं फिर बोलूँगा, आप अगर किसी कंपनी के स्टॉक को देख करके, शेयर को देख करके उसमें पैसा लगा रहे हो कि सब लोग बोल रहे हैं यार उसका शेयर, उस कंपनी का शेयर बहुत ऊपर जा रहा है, उसको पैसा लगा ले। आपने शेयर में पैसा लगाया, उसको शेयर को देख करके कि ये ऊपर ही चलता जा रहा है, उसको खरीद लूँ, तो आपका पैसा डूब सकता है। क्यों? क्योंकि शेयर का जो चलने का तरीका होता है, आपने किसी कंपनी के शेयर को देखा तो वो ऊपर जा रहा है ऐसे करके, ठीक है। आपने क्या किया, ऐसे करके ऊपर जा रहा है, आपने क्या किया, इस जगह पे उसको बाय कर लिया। अब जैसे ही आपने इस जगह पर बाय किया, यहाँ से वो नीचे आ गया और नीचे आ गया और नीचे आ गया। अब आप कहोगे कि यार ये तो उल्टा मामला हो गया यार, ये तो मैं फंस गया यार, शेयर मार्केट कोई कुछ नहीं है, जुआ है, ये चार लोगों से और कहोगे और सबको डराओगे, ठीक है। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए, मैंने आपको हमेशा बोला है कि शेयर मार्केट के चलने का तरीका ये होता है, बाय उसको शेयर मार्केट की जो चाल होती है वो ये होती है और ऐसे करके फाइनली ऊपर जाता है, ठीक है।
अब अगर आपने किसी कंपनी के बिजनेस में पैसा लगाया तो बिजनेस हमेशा ग्रो करता है, लेकिन बिजनेस अच्छा होना चाहिए। बिजनेस को देख करके पैसा लगाओ। आपको बिजनेस कैसे देखना है, आप अपने डेली रूटीन में ये देखो कि हम कौन सा प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं, कौन सा प्रोडक्ट, कौन से कपड़े, कौन सा कॉस्मेटिक्स का सामान, कौन से स्लीपर, कौन से शूज़, कौन से क्लोथ्स मार्केट में अपने आस पड़ोस अपने घर में आप ज़्यादा पहनते हो। आपको जो चीज़ ज़्यादा बिकती हुई दिख रही है, सिंपल सी बात है कि उस कंपनी का बिजनेस ग्रोथ कर रहा है, ठीक है। और और अगर आप शेयर को देख करके पैसा लगाओगे तो शेयर तो हमेशा नीचे आएगा, शेयर तो नीचे आएगा ही, उसको तो नीचे आना है। और आप बिजनेस में पैसा लगाओगे तो बिजनेस तो हमेशा ऊपर जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ, एक मिनट, ये आपको एक कंपनी दिखा रहा हूँ मैं, मैरिको। मैरिको एक कंपनी है, बहुत अच्छी है। आपने उस कंपनी के प्रोडक्ट आपने घर में, आस पड़ोस में, हर जगह, ऐसा कोई व्यक्ति नहीं होगा, कोई पर्सन नहीं होगा जिसने उस कंपनी का प्रोडक्ट यूज ना किया हो। देखो, पैराशूट हेयर ऑयल कोकोनट का आता था, ये क्या पैराशूट हेयर ऑयल जो है कोकोनट का है ना, सबने देखा है। और मैं आपको क्या दिखाऊं, सफोला, सफोला एक एडिबल ऑयल है, पता नहीं ये रिफाइंड है, पता नहीं क्या है ये। सफोला कितना ब्रांड फेमस ऑयल है, सब लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। और देखो आप ये सफोला का, ये इसका मैरिको का ये भी प्रोडक्ट प्रोडक्ट है। देखो एक मिनट, नेट स्लो है, सेट वेट, सेट वेट कौन नहीं जानता, किसने यूज नहीं किया सेट वेट को, सबने यूज़ किया है, ठीक है। ये देखो पैरासूट हेयर ऑयल, सफोला, और ये पता नहीं कौन से कौन से ऑयल है, ये वाला भी आपने देखा ही होगा। एक मिनट, ये वाला देखा ये सबने, ठीक है। और ये भी देखा है, ये पैरासूट का, ये भी देखा है, सफोला देखा है ये सबने, ठीक है। तो ये मैं क्या दिखाना चाह रहा हूँ आपको, ये इसमें देखो, ये इसमें है एक जैस्मिन ऑयल, जैस्मिन ऑयल आता है एक, आता है एक, वो भी आप सब लोगों ने देखा ही होगा, ठीक है। कितने सारे वो रखे हुए हैं इसमें, एक मिनट, ये देखो जैस्मिन ऑयल रखा हुआ है, ठीक है। पता नहीं ये यूज़ किया होगा आप लोगों ने, ठीक है। और, और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, देखो एक प्रोडक्ट्स नहीं है, डेली नीड, डेली नीड्स में बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, सब लोगों ने यूज़ किया है इस कंपनी के प्रोडक्ट को, सब लोगों ने, ठीक है।
तो मैं आपको बताना क्या चाह रहा हूँ, मैं बताना चाह रहा हूँ, अगर आप किसी कंपनी के शेयर में पैसा लगाते हो तो शेयर तो नीचे जाएगा एक दिन, और जिस दिन शेयर नीचे जाएगा उसी दिन आपके सब्र का बाँध टूट जाएगा और आप चिल्लाने लग जाओगे कि मार्केट गिर गया, शेयर गिर गया, घाटा हो गया, मैं लुट गया, बर्बाद हो गया, ठीक है। लेकिन आप बिज़नेस में पैसा लगाओगे तो बिज़नेस को एनालिसिस करके आपको पैसा लगाओगे तो आप देख लोगे कि भाई बिज़नेस है, ग्रो करेगा ही करेगा। अब मैरिको कंपनी है, ठीक है, मैरिको कंपनी के चार्ट को देखते हैं हम। करंट प्राइस है इसकी चार सौ तिहत्तर रुपये। इसको मत देखना, ये जो आ, शेयर को गिरता हुआ दिखा रहा है अट्ठावन आधा परसेंट लगा हुआ, इसको मत देखो तो चलता रहता है, ठीक है। इसका हम लॉन्ग टर्म का चार्ट देखते हैं। स्टार्ट कहाँ से हुआ था? दो रुपये से, दो तीन रुपये से मान लीजिए आप, दो हज़ार एक में आया था, ठीक है। अब इस कंपनी के हम चार्ट को अगर हम देख रहे हैं, अंधा आदमी भी देख कर बता देगा कि इस कंपनी का चार्ट हमेशा ऊपर जा रहा है। देखो ऊपर, इस कंपनी का चार्ट हमेशा ऊपर जा रहा है, ठीक है। तो आपको ये देखना है, ये देखो लॉन्ग टर्म्स में, लॉन्ग टर्म में ऊपर जा रहा है और कंपनी लॉन्ग टर्म में ही अच्छा प्रॉफिट करके देती है। उसमें आपको सी ए जी आर अच्छा मिल जाता है, कंपाउंडिंग एनुअल ग्रोथ रेट और कंपाउंडिंग अच्छी मिल जाती है, ठीक है। अब इसने रिटर्न कितना दे रखा है, देखो सोलह हज़ार सात सौ बत्तीस, मतलब सत्रह हज़ार परसेंट का रिटर्न मान लीजिए, अप्रॉक्स सत्रह हज़ार परसेंट का रिटर्न। टाइम कितने में? दो हज़ार एक में आई थी, दो हज़ार बीस, मतलब बीस साल मान लो आप, बीस साल में सोलह हज़ार, मतलब गजब ही हो गया यार, सोलह हज़ार परसेंट का रिटर्न। आपको कुछ अंदाज़ा है बीस साल में सोलह हज़ार पर सत्रह हज़ार परसेंट का रिटर्न, मतलब एक साल में उसको पैसे को कितने गुना किया है? एक गुना डबल किया है क्या? नहीं। <clears throat> आप बोल सकते हो पैसे को लगभग पाँच से छः गुना किया है, ठीक है, क्योंकि बीस साल छः दूनी बारह और हाँ लगभग छः सात गुना ही किया है उसने एक साल में, एवरेज निकालो तो। बाकी आप देख लेना, मेरा मतलब जो है आप देख सकते हो, उतने तो खुद ही समझदार हो, मैं ज़्यादा डिटेल में बताऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाता है यार। तो आप देख सकते हो इस कंपनी का चार्ट देखो कितना स्लो चला है, कितना स्लो स्मूथली चला है कि चला है कि नहीं चला है। देखो धीमे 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 ऊपर गया हुआ है, ठीक है, ऊपर, और फाइनली ये ऊपर ही जा रहा है। क्या लगता है आपको, क्या ये कंपनी आज से जो बीस साल पहले तीन रुपए की थी, आज जो आज आपको चार सौ तिहत्तर रुपये में मिल रही है, क्या आज के बीस साल बाद ये कंपनी आठ सौ रुपये की हो सकती है? और क्या इसने जो सोलह सत्रह हज़ार परसेंट का रिटर्न दिया है, क्या ये बीस साल में दस हज़ार परसेंट का रिटर्न भी नहीं देगी? मेरा कहने का मतलब ये है, आपको शेयर नहीं खरीदना है, आपको कंपनी का बिजनेस देखना है। कंपनी मार्केट लीडर होनी चाहिए, मार्केट लीडर है। मार्केट लीडर की पहचान क्या है? आपको इस प्रोडक्ट, इस कंपनी का प्रोडक्ट हर जगह पड़ा हुआ मिल जाएगा, हर जगह हर बंदा यूज़ कर रहा है, ठीक है।
और बेसिक डेली नीड्स है, बेसिक डेली नीड्स है, एफएमसी सेक्टर में भी है। एफएमसी सेक्टर मतलब खाने वाले प्रोडक्ट भी बनाती है, कॉस्मेटिक्स के प्रोडक्ट भी बनाती है। क्या लगता है आपको, क्या ये प्रोडक्ट्स कभी बंद होने वाले हैं? कभी नहीं। अगर बंद होते तो ये कंपनी धीमे धीमे ग्रोथ नहीं करती, ठीक है। मैं आपको इसीलिए बता रहा हूँ कि आपको कभी भी कंपनी के शेयर में पैसा नहीं लगाना है, कंपनी का बिजनेस देखना है। वॉरेन बफेट दुनिया के बड़े इन्वेस्टर बोलते हैं कि आपको कंपनी के शेयर नहीं खरीदने हैं, कंपनी का बिजनेस खरीदना है, बिजनेस में पैसा लगाना है आप। और वैसे भी आप किसी कंपनी के शेयर खरीदते हो तो आप कंपनी के बिजनेस में पार्टनर बन जाते हो, उस कंपनी में पार्टनर बन जाते हो, पता है, हिस्सेदार बन जाते हो। तो आपको उस कंपनी का हिस्सेदार बनाना है तो आप किसी कंपनी के हिस्सेदार, आपको कोई किसी कंपनी का हिस्सेदार बनाना चाहे तो आप कैसी कंपनी का हिस्सेदार बनना चाहोगे? डूबती हुई कंपनी का, ऐसी बिजनेस का क्योंकि उसके बिजनेस का कोई ट्रेंड ना हो, आगे चलने की कोई उम्मीद ना हो। आप उस टाइम पे बिजनेस देखोगे या नहीं देखोगे? देखोगे ना, हंड्रेड वन परसेंट देखोगे कि यार हमें पार्टनर तो बनना ही है तो उसका बिजनेस तो देख लें। पार्टनर बनोगे, पैसे दोगे तो उसका बिजनेस नहीं देखोगे। और लगते लोग करते क्या है, उसका शेयर देखा, शेयर ऊपर जा रहा है तो खरीद लिया, बस वहीं पर उल्टा काम होता है। शेयर नहीं खरीदना है आपको, बिजनेस में पैसा लगा रहे हो, बिजनेस देखना है। और एक बार आपने अगर बिजनेस देख करके, बिजनेस मॉडल देख करके पैसा लगाया ना, तो आप सो जाना बीस साल के लिए, और बीस साल बाद जाग जाना, आपके पोर्टफोलियो में, आपकी जेब में इतने पैसे पड़े होंगे कि आपने उम्मीद भी नहीं की होगी, ठीक है। तो भाई मेरे मेरे कहने का मतलब यही था कि शेयर मार्केट को जुआ बताने, जो लोग जुआ बताते हैं वो शेयर में, शेयर मार्केट में बिजनेस में पैसा नहीं लगाते, वो शेयर खरीदते हैं बस, और वो भी महीने दो महीने के लिए, कोई कोई तो दस दिन के लिए सोचते हैं कि एक महीने में जो कुछ मिल जाए, मिलना हो मिल जाए, कभी नहीं होना। वही लोग बदनाम करते हैं शेयर मार्केट को, वही लोग जुआ बताते हैं शेयर मार्केट को, ठीक है। वरना ऐसा कुछ नहीं है, गवर्नमेंट किसी को जुआ खेलने की इजाज़त नहीं दी। और ये सब गवर्नमेंट रजिस्टर्ड होते हैं, सेबी रजिस्टर्ड, पता है, security exchange board of India होता है, इसका बोर्ड होता है सभी शेयरों का, ठीक है, वो इनको हैंडल करता है। तो ठीक है दोस्तों, मेरा कहने का मतलब यही था कि मैरिको कंपनी जो है बहुत ही अच्छी कंपनी है, एफएमसीजी की और सेक्टर की कंपनी है, ठीक है, बहुत ही अच्छी कंपनी। आप इसमें जब चाहो तब पैसा लगा सकते हो, जितना चाहो उतना पैसा लगा सकते हो, बढ़िया रिटर्न देती है, बढ़िया अच्छे अच्छे लोगों ने इसमें पैसा लगा रखा है, करोड़ों अरबों रुपये लगा रखे हैं, ठीक है। तो बाकी आप देख लेना, अपने लेवल पर रिसर्च कर लेना, पैसा लगाना है आपको लगाना है आपका पैसा, ठीक है। मेरा मतलब था आपको बताने का, इन्फॉर्मेशन देने का, किसी कंपनी के बारे में बताने का कि कंपनी में पैसा लगाते कैसे हैं, जुआ कौन बताता है लोगों को, इस, इस शेयर मार्केट को जो, जो लोग जुआ बताते हैं वो कौन से लोग बताते हैं, ठीक है, और आपको शेयर मार्केट में पैसा बनाना कैसे है, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, चलते हैं इसी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, बहुत बहुत धन्यवाद।